जहीं दोस्तों स्वागत आफजवी का आपके अपने परिवार हिंड़क्ष के यूट्यूब चनल पर आज हम बात करेंगे एच्पी पुलिस कॉंस्टेवल एक्जाम दर्शोला के साइंस सेक्शन की देखिए साइंस के सभी को पता है साथ से आठ कुश्चन आते हैं साइंस के पुलिस के पिपर में आज हम बही वाले डिस्कुस करेंगे दर्शोला में सभी को पता है question आपका paper जो है वो सिर्फ और सिर्फ एक ही medium में आया था Hindi medium में मैं बार बार बोर रहा हूं यदि trace में भी ऐसा हुआ तो आपको ready रहना है कि आप जो है वो Hindi वाले question भी Hindi medium बाले question भी attempt कर वे बहां पर ठीक है कई बार होता है कि student हमारे English में ज़्यादा comfortable होते हैं तब आपको examiner इस परकार से पसा सकता है समझ गए यहां पर आपकी सहुलियत के लिए दोनों language में question दिये गए है 57 यह है 58 यह है और 59 नीचे दिया गया है English में translate करके बताओ which part of the eye is donated in eye donation बताओ सभी को पता है इस question का सही जवाव है option A is the correct answer next 58 हिंदी में पढ़ना है तो हिंदी में पढ़िए इंग्लीश में पढ़ना है तो English में पढ़िए गुर्दों का कारे विताना है आपको what is the main function of kidneys extrusion of waste product from the body C is the correct answer next question है आपका master gland कौन सी गरंथी आपकी कहलाती है प्यूश गरंथी या putritory gland जो है वो हमारी master gland कहलाती है next question है आपका habitus जो है whose inflation जब प्रदाध से होता है काँ वोता है ठीक है basically यहां पूछा गया है जो habitus है वो किस अंग में होता है या किस अंग की बिमारी होती है तो liver की होती है D is the correct answer next question है which part of the blood cell provide immunity रोक प्रतिरक्शन कोन करता है सभी को पता है D is the correct answer wbc ठीक है wbc stand for white blood cell rbc blood red blood cells ठीक है समझे next question है आपका दोनों last question है वीडियो के which is main component of earth atmosphere क्या main component है बताओ जल्दी से तो A is the correct answer nitrogen है नेक्स्ट है आपका light air is the unit of which of the flowing देखिए यह question कम से कम भी आठ से नो एक्जामों में पूछा जा चुका है बड़ा favorite question है यह examiner का तो C is the correct answer distance से unit है light air ठीक है समझ गए आज की वीडियो यहीं तक थी इसमें हमने साथ से 8 question किये discuss science के उमीद करता हूं आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी यदि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी helpful लगी तो आप इस वीडियो के लाइक कर सकते हैं आपके लाइक मोटिवेशन निलता है वीडियो को ज़शे बच्छों में शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब जूर करें किसी परकार सब्सक्रा कंटेंट आपको दिया जाएगा बविश्य में और जितना भी हम से help हो पाए तो इस मोक्के को ना जाने दें आप फ्री में फाइदा उठाएं चैनल को सब्सक्राइब पर कर दें विकावस इसी चीज़ से हम मोटेशन मिलती है कि हमारे स्टूडेंट हमारी वीडियो को कितना शेयर कर रहे हैं और कितना रिच्छ करवा रहे हैं यही हमारी मोटिवेश के साथ तका खुश रहेगा पड़ते रहेगा धन्यवाद जैन जै